नमस्कार दोस्तों ABB TECH में आपका फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं आप अपने मोबाइल में जो कि Flash Notification On Call App क्या और इस ऐप को अपने मोबाइल में किस तरह से यूज कर सकते हो। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल में जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपके सामने कुछ इसी तरह से Flash Notification On Call App करके डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इस ऐप का रिव्यू देखोगे तो काफ़ी अच्छा है, जो कि 4.1 है और इसकी डाउनलोडिंग है वो 1 करोड़ प्लस हो चुकी है, जो कि इसकी डाउनलोडिंग भी काफ़ी अच्छी है और इस ऐप को अपने मोबाइल में किस तरह से यूज कर सकते हो। तो दोस्तों उसी तरह से इस ऐप को मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों ये ऐप रहेगी वो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपके सामने ओपन होने लग जाएगी। तो उसी तरह से यहाँ से आपको कुछ देर वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों इसका इंटरफेस रहेगा वो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारा जो भी ऑप्शन रहेगा यहाँ पर आपके सामने कुछ इसी तरह से ऑप्शन शो करने लग जाएगा। उसी तरह से आने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो भी मोबाइल में हमारी जो भी फ्लैक्स है ये हमारे कॉल आने पर ऑन और ऑफ कैसे होती है तो इससे का भी इधर आपको अंदर सेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से आपको तो कुछ इसी तरह से ये लोड हो जाने के बाद दोस्तों इसका ऑप्शन रहेगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों उसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी ऑप्शन है वो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपके सामने इधर आपको कुछ ही देर में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसी तरह से हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ से देख सकते हो अपना जो भी ऑप्शन है वो कुछ इसी तरह से इंग्लिश आया तो यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो भी ऑप्शन है वो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और उसी तरह से नेक्स्ट करते रहना है और स्टार्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हो आपको इनकमिंग कॉल का ऑप्शन आ रहा है, तो इधर आपको इसे आपको ऑन रखना है और यहाँ से अपनी नोटिफिकेशन ऐप पे आती है तो उसको भी आपको कुछ इसी तरह से ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और उसी तरह से नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे भी आपको क्लिक कर देना है। आप किसी भी मैसेज का आ, किसी भी ऐप में अपना जो भी मैसेज आएगा तो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपके सामने नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ जाएगा और उसी तरह से इसे आपको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपके सामने कुछ इसी तरह से एक्सेप्ट का ऑप्शन है, तो एक्सेप्ट वाला ऑप्शन पे आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसी तरह से क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारा जो भी ऑप्शन रहेगा वो कुछ इसी तरह से यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ से हमारा जो भी ऐप है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो, जो कि अपनी नोटिफिकेशन की अपने इंस्टाग्राम या फिर किस किस ऐप में अपनी नोटिफिकेशन आपको रखनी है। तो यहाँ से हमारा जो भी कॉल या डायल है या कॉल आए उसमें भी आपकी नोटिफिकेशन होनी चाहिए और यहाँ से अपना जो भी कॉल आए उसके हिसाब से अपनी जो भी लाइट है वो ऑन रहेगी। उसी तरह से ये ऐप है, एप्लीकेशन को आपको सिलेक्ट करके रखना है और उसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी एप्लीकेशन है यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है हम। और उसी तरह से यहाँ से क्या करना है, सजेस्ट में आपका जो भी ऑप्शन रहेगा वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो नोटिफिकेशन किसी में भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। और उसी तरह से दोस्तों यहाँ से आपको क्या करना है, अपने जो भी यहाँ पर हम बैक आ जाएंगे।
बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से देख सकते हो जो कि यहाँ पर अपने एडवांस सेटिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो उसी तरह से यहाँ से सेलेक्ट अपनी जो भी ऐप है आपने सेलेक्ट कर ली है और उसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी फ्लेक्स की स्पीड है वो कैसे कम ज़्यादा आपको चालू बंद करनी है, तो उसके हिसाब से यहाँ से आपको अपनी जो भी स्पीड रहेगी फ्लेक्स की वो यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से टेस्ट करना चाहते हो इस वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो ये अपनी जो भी स्पीड रहेगी वो यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगी और यहाँ से स्टॉप भी कर सकते हो यहाँ से चेकअप करने के लिए। और उसी तरह से एडवांस सेटिंग पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ से अपने जो भी एडवांस सेटिंग में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो भी फ्लैक्स का कोई इसी तरह से यहाँ पर आपको टाइमिंग का भी ऑप्शन रहेगा, आपको कितने सेकंड तक अपने फ्लैक्स चालू रखनी है। उसी तरह से यहाँ से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ से हमारे सामने कुछ इसी तरह से यहाँ पर देख सकते हो जो कि आपका जो भी ऑप्शन रहेगा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और इधर एलईडी इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपके सामने जो भी अपनी एलईडी के हिसाब से यहाँ पर आपको अपना जो भी सिलेक्ट है वो कर सकते हो। उसी तरह से करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना जो भी ऑप्शन है वो यहाँ पर टेक्स्ट इफेक्ट आप करना चाहते हो कर सकते हो। उसी तरह से हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों इस ऐप को कुछ इसी तरह से यहाँ से यूज कर सकते हो। और दोस्तों इस वाला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इसके जो भी ऐप की डिटेल रहेगी वो देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर सिलेक्टेड लैंग्वेज या प्राइवेसी पॉलिसी वगैरह, और इधर आपको देख सकते हो इधर आपका जो भी सेटिंग में पूरा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो कुछ इसी तरह से यहाँ पर इस वाला टॉर्च वाला ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो ये चालू बंद का भी ऑप्शन इधर देखने को मिल जाएगा। और उसी तरह से यहाँ से हमारा जो भी डीजे टाइप रहती है चालू बंद चालू बंद, तो वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ से हमारा जो भी ऑप्शन है वो कुछ इसी तरह से यहाँ से हम ऑप्शन को यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक comment और सब्सक्राइब ज़रूर करना।